एक तरफ विधानसभा उपचुनाव को लेकर रणनीति बन रही है तो दूसरी तरफ यूपी में बीजेपी के अंदर हलचल तेज है। केशव प्रसाद मौर्य और भूपेंद्र चौधरी ने जेपी नड्डा से मुलाकात की। बीजेपी के अंदर खाने हलचल तेज हुई तो अखिलेश यादव तंज कसने में पीछे नहीं रहे। यूपी में सियासी सरगर्मी को लेकर लखनऊ से दिल्ली तक हलचल है। यूपी बीजेपी में लगातार हो रहे घटनाक्रम कई सवाल उठा रहे हैं। मंगलवार की रात 8 बजे केशव प्रसाद मौर्य ने बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। उन्होंने अपने मन की बात जेपी नड्डा को बताई। कहा कि यूपी में नौकरशाही हावी है, कार्यकर्ताओं की नाराजगी लोकसभा में हार की वजह बनी। रात 9:15 बजे के करीब प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने जेपी नड्डा से मुलाकात की। दोनों के बीच यूपी में 10 सीटों पर विधानसभा उपचुनाव की रणनीति और तैयारी को लेकर चर्चा हुई। सूत्रों के हवाले से एक और खबर सामने आई। नड्डा ने कहा कि यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ही रहेंगे, यूपी में कोई बदलाव नहीं होने जा रहा है। जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद एक बार फिर केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि संगठन सरकार से बड़ा है। उन्होंने सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा है कि संगठन सरकार से बड़ा है, कार्यकर्ताओं का दर्द मेरा दर्द है, संगठन से बड़ा कोई नहीं, कार्यकर्ता ही गौरव है। अखिलेश ने साधा निशाना। बीजेपी के अंदर खाने खटपट की सुगबुगाहट मिली तो विरोधी तीर कमान लेकर निशाना साधने लगे। अखिलेश यादव ने बीजेपी पर निशाना साधा। अखिलेश ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, बीजेपी में कुर्सी की लड़ाई की गर्मी, शासन प्रशासन ठंडे बस्ते में गया। बीजेपी दूसरे दलों को तोड़ती थी, अब यही काम बीजेपी में हो रहा है। बीजेपी दलदल में धंसती जा रही है, अंदरूनी झगड़ों के दलदल में धंस रही है। बीजेपी में जनता का सोचने वाला नहीं बचा।
और हम सावधान करना चाहते हैं उत्तर प्रदेश की जनता को भी कि भारतीय जनता पार्टी के लोग आपस में लड़ करके और कुर्सी की लड़ाई में पूरा एडमिनिस्ट्रेशन खत्म कर दिया है।
केशव ने किया पलटवार। अखिलेश के बयान पर केशव प्रसाद मौर्य ने पलटवार किया। केशव प्रसाद मौर्य ने सोशल मीडिया पर लिखा कि बीजेपी देश और प्रदेश में मजबूत है, दोनों जगह मजबूत है संगठन और सरकार। सपा का पीडीए धोखा है, यूपी में सपा के गुंडा राज की वापसी असंभव है। बीजेपी 2027 के चुनाव में 2017 दोहराएगी। फिर एक बार डबल इंजन सरकार। यूपी में कुछ दिनों बाद विधानसभा उपचुनाव होने हैं। ऐसे में देखना होगा कि सियासी हलचल का उस पर कितना असर होता है। Bureau report, Zee Media.